Hey guys, hello and welcome to my YouTube channel how to. दोस्तों आज की Video में आपसे बात करने वाला हूँ कि आपका मोबाइल फ़ोन क्यों हैंग करता है। अगर हैंग करता है तो आप इसे कैसे ठीक कर सकते हो। जी हाँ, आपने जब नया लिया था तो आपका फ़ोन नहीं हैंग करता था। जब जब से आपने इसे धीरे धीरे इस्तेमाल करना शुरू किया, कुछ एप्लीकेशंस को इंस्टॉल करना शुरू किया, तब से आपका फ़ोन धीरे धीरे स्लो होता गया और उसके बाद आप फ़ोन आपका हैंग करने लगा। तो आपको इन सारी समस्याओं से निजात कैसे पाना है, आज की Video में आपसे बात करेंगे और कुछ सेटिंग्स मैं बताऊंगा इस Video में, जिसे आप अप्लाई करने के बाद आपका Phone Hang नहीं करेगा। और फिर भी अगर आपका Phone Hang करता है तो एक इस Video के लास्ट में मैंने एक मास्टर प्लान बताया है, उसे आप जरूर देख लेना। उसके बाद मेरी गारंटी है कि आपका Phone Hang नहीं करेगा। बट आप इस Video को लास्ट तक देखना। और चलो Video को शुरू करने के पहले मैं इस कहता हूँ कि आप इस Video को लाइक कर दो और शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ, जिसका भी Video mobile phone hang करता है। इसे देखने के बाद जब वो अपने फ़ोन में ऐसी सेटिंग्स करेगा तो उसका Mobile Phone Hang नहीं करेगा। तो तो देखते हैं कि हमारा Mobile Phone Hang क्यों करता है। कभी-कभी हम कई सारे एप्लीकेशन को एक साथ ओपन करके मल्टीटास्क करने लगते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में, तब हमारे मोबाइल फ़ोन में हैंगिंग की समस्या आने लगती है। या उसके बाद भी हमारे फ़ोन का रैम जब कम होता है तभी हम बहुत बड़े-बड़े एप्लीकेशंस को इंस्टॉल करके उसे यूज करते जाते हैं, यूज करते जाते हैं, फिर धीरे-धीरे हमारा मोबाइल फ़ोन स्लो होता है और फिर बाद में हैंगिंग की समस्या आने लगती है। या हमारे मोबाइल फ़ोन का जो इंटरनल स्टोरेज होता है वो फुल हो जाता है, तब जाके हमारे मोबाइल फ़ोन में हैंगिंग की समस्या आने लगती है। या इन तीनों चीज़ों को अगर छोड़ दें, ये तीनों चीज़ आपके फ़ोन में सही हैं, फिर भी आपके Phone Hang करता है तो आपके फ़ोन में एक वायरस बहुत बड़ी समस्या होने सकती है। और तो वायरस से कैसे निपटना है इस Video के लास्ट में मैंने बताया है, उसे भी आप बिल्कुल देखिएगा।
तो हम चलते हैं अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद आपको नीचे आएंगे तो देखेंगे अबाउट फ़ोन। अगर आपको डेवलपर ऑप्शन दिख रहा है तब तो ठीक है, अगर डेवलपर ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो आपको अबाउट फ़ोन में जाना है। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद आपको यहाँ दिखेगा सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन। सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में आपको ये मिलेगा बिल्ड नंबर ढूंढना है। बिल्ड नंबर पे आपको सात बार टैप करना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अब जब मैंने सात बार कर दिया उसके बाद पासवर्ड फ़ोन का ले लेगा। लेने के बाद आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। आप देखो कि मैं पीछे आता हूँ, यहाँ पे एक नीचे डेवलपर ऑप्शन अब हमें मिलने लगा है। अब हमें डेवलपर ऑप्शन में जाना है और डेवलपर ऑप्शन में जाने के बाद आपको सबसे नीचे आ जाना है। सबसे नीचे से आप देखोगे कि यहाँ पे देखो बैकग्राउंड चेक लिखा है। बैकग्राउंड चेक में जाओगे तो आपका बैकग्राउंड में फ़ोन का जो जो डाटा यूज़ होता रहता है सारे चीज़ आपके ऑन है, यानी आपके मोबाइल फ़ोन का प्रोसेसर आपके बैकग्राउंड में ये सारे डाटा का यूज करता रहता है। तो आपको यहाँ पे बैकग्राउंड चेक के ऊपर लेकर लिमिट बैकग्राउंड प्रोसेस, तो यहाँ पे आपको नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे ओके करके इसे क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके बाद आपको डेवलपर ऑप्शन में कोई भी छेड़खानी नहीं करनी है, आपको पीछे आ जाना है। अब सेटिंग्स में आपके फ़ोन को जो ऑटो अपडेट होता है उससे ऑफ करना है। आप देखोगे यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट लिखा है और सॉफ्टवेयर अपडेट पर हम जाते तो यहाँ पे मिलेगा download updates manually, download updates automatically. अगर ये आपका ऑन है तो इसे ऑफ कर देना है। ऑफ करने अब हमें चलना है प्ले स्टोर में।
और प्ले स्टोर में चल के प्ले स्टोर की सेटिंग्स में आना है। यहाँ पे देखो सेटिंग्स है और सेटिंग्स में आने के बाद ऑटो अपडेट ऐप्स है। ऑटो अपडेट ऐप्स पर जब एक बार क्लिक करेंगे उसके बाद ये ऐसा इंटरफेस खुलेगा और इसमें आपको डोंट ऑटो अपडेट्स को चूज करके डन कर देना है।
तो अब हम फिर से चलते हैं अपने प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आके आपको एक फाइल्स नाम का एप्लीकेशन है, इसे गूगल के द्वारा इसे आपको इंस्टॉल करना है।
आपने जंक फाइल्स को हटाने के लिए बहुत सारे एप्लीकेशंस का यूज किया होगा, बट उन्हें आप डिसेबल करके अनइंस्टॉल करके आप गूगल वाले फाइल्स वाले ही एप्लीकेशन का यूज कीजिए। तो इसे अब हम करते हैं ओपन, और ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे हमारी जो भी अनयूजफुल फाइल्स रहेंगी या सारे डाटा रहेंगे, यहाँ से आप जो भी क्लियर करना चाहो क्लियर सकते हो। यहाँ पे देखो जैसे व्हाट्सअप मीडिया है, select and free up to one forty M B, यहाँ से मैं अपने एक सौ चालीस एम बी को खाली कर सकता हूँ। और यहाँ पे आप नीचे आके देखोगे लार्ज फाइल्स जो हैं, लार्ज फाइल्स आपके फ़ोन में जो भी आप यहाँ से बिल्कुल आसानी से देख के क्लियर कर सकते हो कि कौन सी फाइल आपको रखनी है, कौन सी डिलीट करनी है। आप यहाँ से फ़ोन फाइल्स को हटा के अपने फ़ोन को खाली कर सकते हो। ये आपके फ़ोन को हैंग ना करने में काफ़ी बहुत मदद करेगा। इसके बाद भी अगर आपको कोई सवाल है तो आप यहाँ नीचे कमेंट कर देना।
इसके अलावा दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन से हैवी एप्लीकेशंस और अनवांटेड एप्लीकेशंस दोनों को अनइंस्टॉल या डिसेबल कर देना है। इसके बाद आपको जो भी लगे कि आपके मोबाइल फ़ोन में जो भी डाटा फालतू का है उसे आपको डिलीट कर देना है। कोई भी फालतू डाटा रखने से आपको मोबाइल फ़ोन में कोई फ़ायदा नहीं, बल्कि वो आपको मोबाइल फ़ोन को स्लो कर देता है। जैसा कि आपने फाइल मैनेजर में देखा होगा, व्हाट्सएप में सेंड वाले में कई सारे फोटो, वीडियोज या म्यूजिक पड़े रहते हैं जो हम ध्यान नहीं देते हैं, उन सारी चीज़ों को आपको डिलीट कर देना है। इसके बाद भी अगर आपका Phone Hang करता है, ये समस्या का समाधान नहीं होता है, तो आपको अपने फ़ोन को फॉर्मेट या Hard Reset करना होगा। Hard Reset कैसे करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने एक वीडियो का लिंक दिया है, उसमें देख के अपने फ़ोन को आप Hard Reset कर सकते हो। बस Hard Reset करने के पहले आप अपने जीमेल आईडी को अपने मोबाइल फ़ोन से रिमूव कर देना। तो यार वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना, और कोई भी सुझाव या सवाल है तो उसे भी कमेंट कर देना, मैं आपके कमेंट का जवाब दूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।